वॉशेबल पेंट नहीं है। आप इस पेंट को छत में, दीवार में और इंटीरियर में आप कहीं भी कर सकते हैं। और इसको आप करने के लिए एलमोंड tractor distemper के ऊपर भी आप डायरेक्ट कर सकते हैं, पीओपी के ऊपर आप डायरेक्ट कर सकते हैं, wall पुट्टी पेंट के ऊपर डायरेक्ट कर सकते हैं। सॉरी फ्रेंड, पीओपी यदि आपकी पूरी दीवार पर नई पीओपी हो रखी है तो आप वहां पर डायरेक्ट ना करें, वहां पर प्राइमर लगाएं। अगर आप wall पुट्टी कर दिए हैं तो आप उस पर डायरेक्ट लगा सकते हैं इस पेंट को, कोई दिक्कत नहीं है। फ्रेंड, ये पेंट वॉशेबल पेंट नहीं है। इसकी आप सफाई अगर आप सर्फ साबुन से चाहें साफ़ करने को तो आप इसको साफ़ नहीं कर सकते हैं। आप इसे, और जो इसकी लाइफ है फ्रेंड, ये 7 से 8 साल तकरीबन चल जाती है sealing में, ज़्यादा भी हो जाता है sealing में। और दीवार की अगर हम बात करें कि क्योंकि हाथ लगने पर ये गंदा हो जाता है, अगर हम tractor emulsion paint करते हैं तो हाथ लगने पर गंदा हो जाता है। ऐसे कंडीशन में 5 से 6 साल तब भी आपका चल जाता है। अगर आप जितना साफ़ सुथरा रखेंगे तो ज़्यादा टाइम भी चल जाता है, ये अपने आप ख़राब नहीं होता है। इसकी जो टाइमिंग है, सड़ने की टाइमिंग है, ये जब बहुत ज़्यादा टाइमिंग हो जाता है, 7-8 साल 10 साल हो जाता है तो ये ख़राब होने लगता है। ये पेंट बिल्कुल हवा, ठंडी ठंडी हवा और गर्म हवा और इससे सड़ जाता है पेंट। इससे कोशिश करें कि आप 6 साल में तकरीबन लगाएंगे। आज बात करने वाले हैं फ्रेंड हम tractor emulsion की। जहाँ तक बात हमारी दीवार की है, दीवार में हमारा रॉयल होना है और छत में हमें करना है tractor emulsion paint. तो फ्रेंड, tractor emulsion की बाल्टी हम आपको दिखा देते हैं। तो हमारे पास ये है tractor emulsion की बाल्टी जो हम इसे छत में यूज करने वाले हैं। इसमें फ्रेंड इसकी मिक्सिंग कैसे करते हैं, इसका क्या क्या प्रोसेस है, सारी जानकारी हम दिखाने से पहले एक बार आपको कंडीशन दिखा देता हूँ रॉयल पेंट का और tractor emulsion का, जो हमारा पहले ऑलरेडी हो रखा है। इमल्सन, इसकी वाइटनेस आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हमारा, आप वाइट के तरफ ध्यान देना, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वाइटनेस इसका पहले से ऑलरेडी tractor emulsion हो रखा है। अब इसी में रॉयल पेंट की भी टचिंग लगी है, जो कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। तो ये जो थोड़ा सा डार्क शेड है, टचअप लगा हुआ है, ये रॉयल पेंट है। और यहाँ पर जो है हमारा ये tractor emulsion है। थोड़ा सा टचअप आप यहाँ भी देख पा रहे होंगे। तो ये देख लें रॉयल पेंट की वाइटनेस और tractor emulsion की वाइटनेस, दोनों में आप अंतर देख पाएंगे, यहाँ पे भी देख सकते हैं। तो आपको ये जो थोड़ा सा ग्रे शेड में नज़र आ रहा है, ये आप देख सकते हैं ये रॉयल पेंट है जो कि tractor emulsion के मुकाबले इसका वाइटनेस कम है। तो यहाँ पर आप खुद भी डिसाइड कर सकते हैं कि आपके छत में जो है जो पेंट लगने वाला है, इसमें जो आपके छत में पेंट लगने वाला है tractor emulsion की वाइटनेस कितना प्यारा है। अभी तक फ्रेंड ये बिल्कुल वाइट ही नज़र आ रहा है। इसके मुकाबले में रॉयल पेंट जो है फीका पड़ गया, थोड़ा सा इसमें पीला पड़ गया है। तो सबसे बेटर ये रहेगा अगर आप छत में दीवार में आप कोई भी पेंट करें, क्योंकि उसमें कलर मिक्स होता है, और छत में आप tractor emulsion का ही मैं आपको राय देने वाला हूँ।
जो इसमें रॉयल पेंट में लिक्विड मिक्स, ज़्यादा लिक्विड मिक्स होती है तो इस वजह से रॉयल पेंट हल्का सा पीला पड़ जाता है और tractor emulsion में लिक्विड कम मिक्स करती है कंपनी, इसलिए इसकी वाइटनेस जो है ज़्यादा होता है। वैसे भी ये छत आपका कभी गंदा होने वाला रहता नहीं है। जो भी गंदा होता है आपकी दीवार गंदी होती है, छत बिल्कुल जैसे किया रहता है वैसे ही रहता है। बस सर्दी और गर्मी के मौसम की वजह से कोई पीला पड़ जाता है, कोई बिल्कुल वाइट रहता है। तो इसलिए मेरी राय यही रहेगी आप tractor emulsion छत के लिए यूज़ करें। Tractor emulsion क्या होता है, ये थोड़ा मैट फिनिश में होता है और देखने में आंखों को प्यारा भी लगता है। इसके मुकाबले अगर हम रॉयल की बात करें या फिर वेलवेट की बात करें, कोई भी वॉशेबल पेंट की बात करें तो उसमें थोड़ी सी चमक होती है। जैसे कि आपके छत का जो सीलिंग है, सीलिंग जो है वो टेढ़ा मेढ़ा रहेगा तो वो भी नज़र आता है, जो कि चमकता रहता है, इसमें आंखों को अच्छा नहीं लगता है। सो फ्रेंड, आप tractor emulsion छत के लिए ही यूज करें। सो फ्रेंड, इसको हम बता देते हैं इसकी मिक्सिंग क्या होने वाली है, इसमें पानी कितना मिलाया जाता है और इसमें हम कलर कौन सा मिक्स करते हैं वाइटनेस के लिए।
ऑलरेडी हमारे पास थोड़ा सा tractor emulsion बचा हुआ है और इसमें हम थोड़ा सा ऐड और कर लेंगे tractor emulsion, ये आप देख सकते हैं। और इसमें फ्रेंड जो हमने मिक्स किया हुआ है कलर वो वायलेट है, स्टीनर आ जाती है छोटी डब्बी, आप उसे थोड़ा सा मिक्स कर लें। इसको डालने से क्या होता है, थोड़ा सा छत में वाइटनेस आ जाता है। तो यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे क्योंकि इसमें वायलेट ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, ताकि सूखने के बाद ये बिल्कुल वाइट हो जाए।
इसमें फ्रेंड आप जो पानी मिक्स करेंगे वो 600 मिलीलीटर से लेके 700 मिलीलीटर तक, 750 मिलीलीटर तक आप पानी इसमें यूज कर सकते हैं। तो हम इसको अभी मिक्स कर लेते हैं, इसका वायलेट कम हो जाएगा मिक्स करने के बाद। तो अब इसका वायलेट सही हो गया है। इतना वायलेट रहेगा तो वाइटनेस बढ़िया आएगी और ये सूखने के बाद प्योर वाइट हो जाएगा। तो इसमें अभी हमें पानी मिक्स करना है। तो 2 लीटर के आसपास हमने इसमें ऐड किया है tractor emulsion, और तो उसी हिसाब से हम 1.25 लीटर के आसपास पानी इसमें मिक्स कर लेंगे। ये हमने मिक्स कर लिया। इसको अच्छे से मिक्स करना है हिला के। बस थोड़ी ही देर में फ्रेंड हम इसको छत में अप्लाई करने वाले हैं। आपको 2 कोट अप्लाई करने हैं छत में। ऑलरेडी अगर आपका पहले से छत वाइट है, अगर छत में कलर है कोई तो आप 3 कोट लगा सकते हैं। इसको फ्रेंड हमें ब्रश से
छत में पहले से ऑलरेडी tractor emulsion हो रखा हो या एलमोन distemper हो रखा हो तो वहाँ पर आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप वॉल पुट्टी, नई वॉल पुट्टी है, पीओपी है, तो ऐसे कंडीशन में आपको फ्रेंड उस पर प्राइमर लगाना होगा। और अगर आपकी नई पीओपी है तो आप वहाँ पर प्राइमर लगा सकते हैं। अगर आप वॉल पीओपी के ऊपर अगर वॉल पुट्टी कर रखे होंगे तो आप वहाँ पर प्राइमर नहीं लगा के आप डायरेक्ट भी इस tractor emulsion.
यहाँ आप देख सकते होंगे कलर है, इसको हम कलर ही रहने देंगे। यहाँ पर इसकी जगह पर हम इसका कलर चेंज कर देंगे। जो हमारा दीवार में कलर रहेगा वही छत में आ जाएगा। तो फ्रेंड ये फटाफट जल्दी जल्दी सूख जाता है। 2 से 3 मिनट में इसका जो सूखने की क्षमता होती है बहुत तेज़ होती है। अगर सर्दी में आप कर रहे हैं तो आप रोलर चला सकते हैं, अगर आप गर्मी के मौसम में कर रहे हैं तो आप रोलर नहीं चला पाएंगे, उससे पहले ही ये सूख जाएगा। ये एलमोन distemper के ऊपर वाली क्वालिटी है और एक 10 बाई 10 के sealing में आपका ये 1 से 1.5 लीटर पेंट लग जाता है। तो इसका ये एवरेज है 1 लीटर 1.5 लीटर आपका जैसे छत हो। तो यहाँ पर फ्रेंड एक लीटर ही लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कलर ये इसमें से कट जाएगा, तो इसलिए इसमें 1 ही लीटर लगेगा। अगर आपको पूरी छत करनी है तो आपका 1.5 लीटर 2 कोट लग जाते हैं इसमें। यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं हमारा जो पहला कोट लगाया हुआ था Tractor emulsion का, ये सूख चुका है। 2 से 2.5 घंटे हो चुके हैं फ्रेंड हमें लगाए हुए, तो ये अच्छी तरह से सूख चुका है। अब इसका हम क्या करेंगे, डबल कोटिंग इस पर अप्लाई कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसका डबल कोटिंग अप्लाई कर लेते हैं फ्रेंड। 2 से 2.5 घंटा हो चुका है, ये बिल्कुल प्रॉपरली सूख चुका है। तो इस पे हम डबल कोट अप्लाई कर देते हैं। फ्रेंड अगर आपकी छत में अगर इस तरह से कलर हो रखा है और इसके ऊपर आप वाइट करेंगे तो ये 2 कोट में नहीं 3 से 4 कोट लग सकता है। और यहाँ पर की वाइट है और यहाँ पर वाइट के ऊपर वाइट चलाएंगे तो इस पर हमारा 2 कोट में फाइनल हो जाएगा। तो फ्रेंड, इसको सूखने के लिए आप पहला कोट अगर अप्लाई कर रहे हैं तो सूखने के लिए 2 से 2.5 घंटा छोड़ दें, अच्छे से जब सूख जाए जब ही आप इस पर डबल कोटिंग अप्लाई करें। ये हमारा 5 इंच का ब्रश है। आपके एरिया में 5 इंच का मिल रहा हो तो 5 इंच भी ले सकते हैं, 4 इंच का मिलता है तो आप 4 इंच से भी इसको कर सकते हैं। सो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट video में फिर मिलेंगे एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।